साथियों, जब शिक्षा को आसपास के परिवेश से जोड़ दिया जाता है तो उसका प्रभाव विद्यार्थी के पूरे जीवन पर पड़ता है, पूरे समाज पर भी पड़ता है। जैसे जापान को देखिए, वहां शिनरिन योकू का प्रचलन है। शिनरिन का अर्थ है वन या जंगल और योकू का मतलब है नहाना, यानी फॉरेस्ट बेथिंग। वहां स्टूडेंट्स को जंगलों में या जहां पेड़ पौधे बहुत हैं ऐसी जगहों पर ले जाया जाता है, जहां बच्चे प्रकृति को स्वाभाविक रूप से महसूस करें, पेड़ पौधों फूलों को सुने, देखें, टच, टेस्ट, स्मेल अनुभव करें। इससे बच्चों का प्रकृति और पर्यावरण के जुड़ाव भी होता है और उनके होलिस्टिक तरीके से डेवलपमेंट को भी बढ़ावा मिलता है। बच्चे इसे एंजॉय भी करते हैं और एक साथ कितनी सारी चीजें सीख भी रहे होते हैं। मैं जब गुजरात में मुख्यमंत्री था तो मैं एक कार्यक्रम चला था। हमने एक सूचना की सभी स्कूलों को, हमने कहा कि सभी स्कूल के बच्चे अपने गांव के अंदर सबसे बड़ी उम्र का पेड़ कौन सा है, जिस पेड़ की सबसे ज्यादा उम्र हो चुकी है वो ढूंढो। तो उनको सब जगह पे जाना पड़ा, गांव के आसपास के सारे पेड़ देखने पड़े, टीचर को पूछना पड़ा और फिर सब में सहमति बना कि भाई हाँ ये पेड़ बहुत पुराना है। और बाद में बच्चों ने स्कूल में आकर के उस पर गीत लिखे, निबंध लिखे, वक्तृत्व कथाएं की, यानी उस पेड़ का महात्म्य क्या है। लेकिन उस पूरी प्रक्रिया में उनको कई पेड़ देखने पड़े, सबसे उम्र लायक पेड़ का ढूंढना पड़ा, बहुत सी चीजें वो सीखने लग गए। और मैं कह सकता हूं कि यह प्रयोग बहुत सफल रहा था। एक तरफ बच्चों को पर्यावरण की जानकारी मिली, साथ ही साथ उन्हें अपने गांव के विषय में ढेर सारी जानकारियां प्राप्त करने का मौका भी मिला। हमें इसी तरह के आसान और नए-नए तौर तरीकों को बढ़ाना होगा। हमारे ये प्रयोग न्यू एज लर्निंग का मूल मंत्र होना चाहिए। एंगेज, एक्सप्लोर, एक्सपीरियंस, एक्सप्रेस और एक्सेल, यानी कि स्टूडेंट्स अपने रुचि के हिसाब में गतिविधियों में, घटनाओं में, प्रोजेक्ट्स में एंगेज हो।
इसे अपने हिसाब से एक्सप्लोर करें। इन गतिविधियों, घटनाओं, प्रोजेक्ट्स को विभिन्न दृष्टिकोण अपने एक्सपीरियंस से सीखें। ये उनका पर्सनल एक्सपीरियंस हो सकता है या कोलैबोरेटिव एक्सपीरियंस हो सकता है। फिर बच्चे रचनात्मक तरीके से एक्सप्रेस करना सीखे। इन सबको मिलाकर ही फिर एक्सेल करने का रास्ता बनता है। अब जैसे कि हम बच्चों को पहाड़ों पर, ऐतिहासिक जगहों पर, खेतों में, सुरक्षित मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स में लेकर जा सकते हैं। अब देखिए, आप क्लासरूम में उनको रेलवे का इंजन पढ़ाएं, क्लासरूम में आप उनको बस पर पढ़ाएं, लेकिन कभी तय करें कि अगर गांव के नज़दीक में रेलवे स्टेशन है तो चलो जाएंगे, बच्चों को स्टेशन पे ट्रेन आती है तो इंजन कैसा होता है दिखाएंगे, फिर कभी बस स्टेशन पे ले जाएंगे, बस कैसा होता है दिखाएंगे। वो देख करके सीखना शुरू कर लेता है। मैं जानता हूं कई प्रिंसिपल्स और शिक्षक जरूर ये सोच रहे होंगे कि वो तो अपने स्कूल में, कॉलेज में ऐसा ही करते हैं। मैं मानता हूं बहुत से टीचर बड़े इनोवेटिव होते हैं और जी जान से लगे होते, करते रहते हैं, लेकिन ये सब जगह नहीं होता है। और हमने इन सारी अच्छी चीजों को जितना ज्यादा फैलाएंगे, हमारे साथी शिक्षकों को भी सीखने का मौका मिलेगा। और इस वजह से बहुत से छात्र प्रैक्टिकल नॉलेज से दूर रह जाते हैं। टीचरों का एक्सपीरियंस जितना ज्यादा शेयर होगा वो बच्चों के लाभ में जाएगा।